नमस्कार, radiology solution में आपका स्वागत है। मैं हूं अंजलि और आज हम बात करेंगे fluoroscopy के बारे में। तो आज का हमारा टॉपिक है fluoroscopy. ठीक है, पहले हम देखेंगे fluoroscopy क्या है। Fluoroscopy एक ऐसी मेडिकल इमेजिंग टेक्नोलॉजी है जिसमें हम क्या करते हैं, कॉन्टीन्यूस एक्सरे बीम का यूज़ करते हैं, जिससे कि हमारी एक शॉर्ट वीडियो रिकॉर्ड होती है। ठीक है, ये एक्सरे से कैसे डिफरेंट होता है? सिंगल एक्सपोजर है, जबकि ये एक fluoroscopy क्या है कि कॉन्टीन्यूस एक्सरे से हम एक वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, शॉर्ट वीडियो, ठीक है, आपकी बॉडी पार्ट की। Fluoroscopy में नॉर्मल एक्सरे से काफ़ी अलग प्रोसीजर परफॉर्म की जाती हैं, जैसे कि आपका cardiac catheterization, arthrography, angiography, intravenous catheters जो लगाए जाते हैं उनका प्लेसमेंट होता है वो, lumbar puncture, intravenous pyelogram, HSG, hysterosalpingography जो प्रेगनेंसी क्यों नहीं हो रही है, ठीक है, उसको देखने के लिए होता है वो प्रोसीजर। जैसे काफ़ी सारे प्रोसीजर बैरियम वगैरह के इसी में ही किए जाते हैं, आपकी fluoroscopy प्रोसीजर होते हैं ये सारे। ठीक है, अच्छा, इसके अलावा fluoroscopy जब आप करते हैं तो आपको क्या प्रिपरेशन करनी होती है पेशेंट की। सबसे पहले आप पेशेंट से सारे क्वेश्चन पूछिए, उसने क्या कंडीशन है, उसकी क्या हिस्ट्री है, कब से उसको प्रॉब्लम हो रहा है, क्या प्रॉब्लम हो रहा है। आप जब fluoroscopy करते हैं इसका मतलब आप पेशेंट को कॉन्ट्रास्ट दे रहे हैं, ठीक है। तो कॉन्ट्रास्ट के केसेस में आपको कंसेंट फॉर्म कंपलसरी साइन कराना है, ठीक है, कंपलसरी साइन कराना है आपको आपका कंसेंट फॉर्म, ठीक है। सेकंड पॉइंट ये हो गया। जब आप पेशेंट अगर फीमेल है तो आप उससे ये भी पूछना है कि वो कहीं प्रेग्नेंट तो नहीं है या वो ब्रेस्ट फीडिंग पे तो नहीं है, क्योंकि उसमें क्या होता है आपका fluoroscopy में भी एक्सरेज होती हैं और जो कि बेबी के लिए बहुत हार्मफुल होती है। तो यहाँ आपका कंसेंट साइन कराना, आपका हिस्ट्री लेना और हिस्ट्री में प्रेगनेंसी का भी पूछना है आपको, प्रेगनेंसी का, ठीक है। और दूसरा है आपका ब्रेस्ट फीडिंग का, ठीक है, जैसे कि मैंने यहाँ मेंशन कर रखा है। इसके अलावा वो पेशेंट किस किस मेडिकेशन पे है, ठीक है, और आपको पूरी प्रोसीजर पेशेंट को समझानी भी है कैसे क्या होगा। और जो एलर्जी होती है, अगर एलर्जी होने के जैसे चांसेस होते हैं, ठीक है, के एफ टी वगैरह आप अगर चेक कर लेते हैं, अगर ऐसी कोई प्रोसीजर आती है और उसमें एलर्जी को, क्योंकि आप कंट्रास्ट दे रहे हैं तो एलर्जी होने के चांसेस रहेंगे क्या। अगर बैरियम के केस में वाइट स्टूल आ रहे हैं, बैरियम इनीमा वगैरह के केस में प्रोसीजर के बाद आपको पूरा प्रोसीजर समझाना है उसको, टर्म्स एंड कंडीशन, प्रोसीजर के दौरान क्या होगा, प्रोसीजर के बाद क्या होगा, प्रोसीजर से पहले क्या होगा, सब कुछ आपको समझाना है, ठीक है।
टेस्ट में आपके जो आपके कॉन्ट्रास्ट केसेस होते हैं fluoroscopy में, उसमें मिनिमम थर्टी मिनट्स तो लग ही जाते हैं पेशेंट प्रिपेयर कराने में, स्कैन करने में, ठीक है। इसके अलावा जो आपका fluoroscopy है, ठीक है, अगर आप उसके एक्सपोजर रेट को देखेंगे तो exposure rate approximately thirty M gray per minute, ठीक है, या फिर आप रेड में भी इसको अगर मेजर करेंगे तो ये थ्री रेड पर मिनट, ठीक है। जैसे कि एम जी वाई की वैल्यू क्योंकि वन रेड की इक्वल होती है तो ये वैल्यू यहाँ पे ऐसे करके मैनेज की है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे कि बहुत सारे पेशेंट में क्या होता है कि जब fluoroscopy करते हैं तो नॉर्मल एक्सरे से काफ़ी ज़्यादा हाई रेज यहाँ पे यूज़ की जाती हैं। और fluoroscopy में क्या होता है कि कभी-कभी साथ में एक अटेंडेंट को भी खड़ा रहना पड़ता है, तो बेसिकली क्या होता है उसमें बे, बे, जो लेड एप्रन है, ठीक है, या फिर लेड की जितने भी प्रोटेक्टिव शील्ड्स हैं वो सब प्रोवाइड कराई जाती हैं साथ में जो अटेंडेंट है उसकी, जैसे कि एच एस जी है तो होल्ड करने के लिए चाहिए, डॉक्टर हैं या नर्स हैं आपके जो भी परफॉर्म कर रहे हैं, जो भी कैथेटर लगा के कैनुला लगा के जो भी आपका हेल्पिंग आपका स्टाफ है उसके लिए आप प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है, जितना मैक्सिमम पॉसिबल हो सकता है उतना। इसके अलावा आपके जो fluoroscopy एग्जाम्स होते हैं जैसे कि आपका ईसोफेग्राम, अपर जीआई स्टडीज़, ठीक है, बॉबल की सीरीज़, बेरियम इनीमा या कुछ भी, ठीक है, इनमें क्या होता है पेशेंट को कुछ भी खाना पीना नहीं होता है मिडनाइट से पहले भी, ठीक है, तो आपको इन सब का भी बताना है पेशेंट को। पेशेंट आपके पास अपॉइंटमेंट लेने आए तो आप ये ज़रूर देखिए कि fluoroscopy में कौन सा प्रोसीजर होना है, ठीक है, फास्टिंग का आपको स्पेशली बताना है इन सारे केसेस में, ठीक है, और जिनमें नीड नहीं है उनमें तो कोई ऐसा इश्यू नहीं है, ठीक है। Fluoroscopy देखिए, fluoroscopy का अगर आप बेसिक मॉडल देखेंगे यहाँ पे देखो, ये जो मॉडल है वो इसमें एक्सरे ट्यूब नीचे है, ठीक है, ये सी, ये सीलिंग एक्सरे ट्यूब नहीं है, ठीक है, सीलिंग सस्पेंडेड। और देखो यहाँ पे एक्सरे ट्यूब के नीचे जनरेटर लगा है जो कि इसको पावर दे रहा है। उसके बाद एक्सरे ट्यूब से जो बीम निकल रही है उसको कॉलिमिनेटर क्या कर रहा है, एक साइज दे रहा है, उसको शेप दे रहा है। फिर उसके बाद एक पा एक एनर्जी की बीम पास हो उसका काम कौन कर रहा है, फिल्टर, फिल्टर लगा हुआ है, उसके फिल्ट्रेशन लगा हुआ है यहाँ पे। फिर उसके बाद टेबल है यहाँ पे, टेबल के बाद पेशेंट के पेशेंट है, पेशेंट के पास होंगी, यहाँ पे ग्रिड लगी हुई है स्कैटर रेडिएशन को मिनिमाइज करने के लिए। इमेज इंटेंसिफायर क्यों लगा है, इमेज इंटेंसिफायर का इसलिए लगा है ताकि जो रेज हैं उसकी इंटेंसिटी अच्छी आए, आपकी इमेज अच्छी आए। ऑप्टिकल कपलिंग क्या करता है, आपका कपल कराता है इमेज इंटेंसिफायर और वीडियो कैमरा का, जिससे कि आपका क्या होता है जो इमेजेस आप कैप्चर करते हैं वो वीडियो फॉर्म में रिकॉर्ड होती जाती है। फिर वीडियो फॉर्म आपका जो वीडियो कैमरा है वो मॉनिटर से कनेक्टेड है, जिसके बाद आपकी जो इमेज है वो मॉनिटर पे विजुअलाइज हो जाती है, ठीक है।
आज हम बहुत ही इजी टर्म्स में देखेंगे कि fluoroscopy में होता क्या है, बेसिकली fluoroscopy है क्या। Fluoroscopy एक जो इमेजिंग मॉडलिटी है उसका टेम्पोरल रेजोल्यूशन हाई है। पहले क्या होता था कि डायरेक्ट आपका पेशेंट खड़ा हो जाता था, पीछे आपके डार्क पूरा रूम डार्क कर देते था, उसके बाद रेडियोलॉजिस्ट जो होता है डायरेक्ट देखता था रेड रेड ग्लासेस पहन के। लेकिन आजकल का क्या है, इमेज इंटेंसिफायर आ गए हैं, बहुत ही हेल्प हुई है इससे, ठीक है। Fluoroscopy अपरेटस क्या करता है, लो करंट को यूज़ करता है, जिसके 0.5 से 5 एम एम, ठीक है। और क्या करते हैं, कॉन्टीन्यूस या नियर कॉन्टीन्यूस, लगभग आसपास की कॉन्टीन्यूस एक्सरे एक्सपोजर हम क्या करते हैं, पेशेंट को देते हैं, ठीक है। जो पेशेंट की इमेजेस हमें मिलती हैं उनका क्या होता है, लो एस एन आर होता है, ठीक है। लेकिन उनकी सफिशिएंट इतनी क्वालिटी होती है, इतना अच्छा आ, मतलब रखते हैं कि आपका जो इमेज है वो प्रॉपर आ पाए, ठीक है। एक्सरे का जो सिस्टम होता है उसमें क्या क्या होता है, आपका जनरेटर होता है, ट्यूब होता है, इमेज इंटेंसिफायर, ये सब आपको रोल मैंने समझा दिया है, तो उसको मैं ऐसा कुछ अलग नहीं दे रखा है। मैंने अभी आपको जब मैंने जूम करके दिखाया है, मैंने आपको यही चीज़ समझाई थी। फिर उसके बाद डिज़ाइन देखेंगे अगर आप एक्सरे ट्यूब की या इमेज इंटेंसिफायर की, तो देखो बहुत सारे अलग अलग मॉडल्स आते हैं। मैं अभी आपको इमेज के थ्रू भी समझाऊंगी। बहुत सारे अलग अलग सेटअप होते हैं, जैसे कि आपका ceiling suspended image intensifier and under table x-ray tube. जैसे कि अब ये जो पहला वाला मॉडल था उसका मॉडल का जो डिज़ाइन रहता है वो ऐसा रहता है, अंडर टेबल एक्सरे ट्यूब, ठीक है। ये टेबल के नीचे एक्सरे ट्यूब है। सेकंड थिंग दे रखा है ceiling suspended tube and under table image image intensifier. अब इसमें क्या होगा, इमेज इंटेंसिफायर नीचे आ जाएगा, ट्यूब ऊपर चला जाएगा। C arm assembly C shaped का होता है और वो रोटेट करता है, ठीक है। मोबाइल सी आर्म को आप ऑपरेशन थिएटर में क्या होता है वो मोबाइल भी होता है, मतलब मूव भी कर सकता है वो, ठीक है। मैं आपको इमेज के थ्रू समझाने की कोशिश करती हूँ इस चीज़ को भी। देखिए जैसे ये अंडर टेबल एक्सरे ट्यूब है, इसमें एक्सरे ट्यूब नीचे लगा हुआ है, फिर एक्सरेज जा रही हैं पेशेंट की बॉडी से होती हुई, और इमेज इंटेंसिफायर का एक एक पार्ट इसमें समझा रखा है जो कि मैं अभी आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। अच्छा, इमेज इंटेंसिफायर ये साइड से दे भी रखा है, ठीक है। अलग आपको पूरा समझाना पड़ेगा तो मैं आपको अभी समझाती हूँ इसको। पहले आप मॉडल देखिए, डिज़ाइन समझिए। सी आर्म का डिज़ाइन है ये, इमेज इंटेंसिफायर। इमेज इंटेंसिफायर अब देखिए यहाँ सी आर्म में क्या है, ये देखो सी आर्म स्टॉपर लगा है, इमेज इंटेंसिफायर लगा है, नीचे एक्सरे ट्यूब यूनिट लगा है, और ये जो सी शेप का ये जो स्ट्रक्चर है ना ये पूरा रोटेट करता है, ठीक है, अच्छे से। अच्छा, फिर पीछे का बाकी सेटअप लगा हुआ है, ठीक है।
अच्छा फिर उसके बाद आपका ये देखो सबसे सिंपल टर्म्स में कैसे काम हो रहा है। यहाँ एक्सरे ट्यूब है, कॉलीमेटर है, फिल्टर है, टेबल है, पेशेंट है, ग्रिड है, इमेज इंटेंसिफायर, ऑप्टिकल कपलिंग है, वीडियो कैमरा है और फिर मॉनिटर है, और ये सब कनेक्टेड है सिस्टम आपका एक्सरे जनरेटर से, ठीक है। अब मैंने आपसे कहा था एक एक ऐसा भी मॉडल होता है जिसमें इमेज।